बेटी, तुम क्या कर रही हो? पापा, मैं तुकुछ नया बनाने की कोशिश कर रही हूँ अच्छा? अपा, आपको पता है, मेरे जैसे, बलकि मुझसे भी छोटी बच्चे देश की कोने-कोने में, गाउं में, शहर में, तरहा-तरहा के आविशकार या नई खोज कर रहे हैं आप सुनोगे तो हैरान रह जाओगे वाँ, पर वो क्या आविशकार कर रहे हैं? अच्छा, तो सुनिये, एक लड़की थी, एक छोटी से घर में, अपने मा के साथ रहती थी बच्चपन में ही उसने अपनी आखों की रोश्नी खो दी एक दिन उसकी मा अचानक बहुत बिमार हो गई अब वो अबिचारी क्या करती? उसने एक हिम्मत वाला फैसला लिया वो अकेले ही निकल पड़ी डॉक्टर को बुलाने सही वक्त वे डॉक्टर सहाब आए और तवाया देके मा को बचा लिया लेकिन वो तो देख नहीं पाती थी डॉक्टर सहाब के पास पहुँची कैसे? वो जब मा के साथ डॉक्टर के पास जाती थी तो वो दिशा का धियान रखते हुए अपना हर कदम गिन्ती थी और उसको याद रखती थी वाय रश्मी नाम है उसका और तो और उसने इस घटना से कुछ साहित होकर एक कमाल के वीलचियर के बारे में सुचा जिसे अगर आप बता दे के कहा जाना है तो वो आपको अपने आप वहाँ पहचा देगी ये तो सच में कमाल का चीज है उसको तो ये नाम मिलना चाहिए हाँ पापा और उसे मिला भी उसने नैशनल इनोवेशन फाउन्टेशन को इस विचार के बारे में पिखा और समझाया कुछ महिने बाद खूद बॉक्तर एपीजे अप्दुल कलाम ने उसे एक नाइट पुरस्कार दी के सम्मानित किया वाँ ये तो बहुत बड़ा सम्मान है हाँ पापा क्या आप और भी ऐसे कमाल के तर्कीबों और उनको सोचने वाली बच्चों के बारे में सुनना चाहेंगे हाँ हाँ क्यों नहीं आप बस के लिए इंतजार करें या ट्रेन के लिए अपने सूटकेस में से इस फोल्डिंग चेर को कहीं भी खोल कर आराम से चैन से बैट कर इंतजार कर सकते हैं ये थी निशा चौबे की सोच विनोथा लैला और आर्ती का एक अनोख हैलमेट है जिसको पहने बिना आप बाइक स्टार्ट ही नहीं कर पाएंगे वाह क्या बात है अभिशेक की इस मज़ेदार मशीन में कुछ छोटे डब्बे हैं जिसमें आप अपने हिसाब से सबजी, पानी और मसाले रख सकते हैं और टाइमिंग भी सेट कर सकते हैं फिर रेसिपी का बटन डबाने से गर्मा गरम खाना कुछ ही देर में अपने आप तयार हो जाता है अर्चना ने बैसाखी में शॉक एब्जॉर्बेल्स लगाया जो बगल में पढ़ने वाले दबाव को कम कर देता है आपने भी अगर ऐसा कुछ नया सोचा या बनाया है तो तुरंथ उसके पारी में लिख कर भेजिए अगर आपका आइडिया चुना गया तो नैशनल इनोवेशन पाउंटेशन खुद ही डिजाइनर्स और इंजिनियर्स के मदद से उसका मॉडल या प्रोटो टाइप बनवाएगा और उसको चाचेगा भी इसके साथ साथ उसका पेटेंट यानि बौधित अधिकार के लिए आपके ही नाम से आवेदन भी करेगा और तो और इसका वियापारी करन करने की कोशिश भी करेगा ताकि सब को इसका लाप मिल सके इसको कहते हैं इन्वर्टेड मॉडल अफ इनोवेशन जानि कि हम सब बच्चे नए आइडियास देंगे और नई सोच भी इंजिनियर्स और डिजाइनर्स उसको बनाएंगे और कमपनीज उसका वियापारी करन करेंगे हो गया नए इन्वर्टेड मॉडल जिनका आइडिया चुना जाता है उनको डॉक्टर एपीजी अब्दुलकलाम खुद पर उसकार देते है टीवी नियूस पेपर्स और बाकी मीदिया के दुआरा इनका प्रचार भी किया जाता है अब्दुलकलाम जी ने बहुत प्रेरना शाबाशी और साहस दिया और इस बात का विश्वास बिलाया कि हम सब में है वो बात नई सोच, नई दिशाय, नई सपने देखना और उनको पूरा करने का विश्वास रखना यही हमारी चुनाति होनी चाहिए क्योंके हम सब में है वो बात वाँ, इसका मतलब हर कोई अपना आइडिया या आविश्कार भेज सकता है हाँ पापा, कर्शा बारा तक का कोई भी बच्चा मैं भी तो भेज रही हूँ इस सार और तुम लोग भी भेजना और हाँ, अपने दोस्तों को भी इगनाइट के बारे में जरूर बताना